अगर आप चाहते हैं कि आपके वीडियो में copyright claim ना आए तो सबसे पहले आप यूट्यूब स्टूडियो में जाएंगे और जो आपने रिसेंटली वीडियो अपलोड किया है, dance वाला या जो भी किया है, उस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद उसमें एडिट के ऑप्शन पे जाएंगे। ये जो पेंसिल सा बना हुआ है इस पे जाएंगे एडिट के ऑप्शन पे। इसमें एडिट के ऑप्शन में जाने के बाद में एडवांस सेटिंग, एडवांस सेटिंग में जाएंगे और वहाँ से जाने के बाद में ये आपको दिख रहा है licence एंड राइट्स ओनरशिप। इसमें जाने के बाद में स्टैंडर्ड यूट्यूब licence लगा हुआ है, इसको हटा करके हम क्रिएटिव कॉमन्स एट्रीब्यूशन लगा देंगे और यहाँ से हम सेव कर देंगे। इसको सेव करने से हमारे वीडियो पे copyright claim नहीं आएगा। और दोस्तों, ये बात ज़रूर ध्यान रखें कि आपको copyright claim आपके वीडियो पे ना आए, इसलिए अब आगे जो भी वीडियो बनाएं उसमें जो साइट्स आती हैं उस पर नॉन copyright claim वाली, उनसे ही music डाउनलोड करके ही आप अपने वीडियो में, dance wale video में लगाएं और इसमें common creative attribution लगा दें, उसको सेव कर दें। और फ्रेंड्स, ये बात मैं ज़रूर कहना चाहूँगी कि इसमें जिस पे copyright claim आ चुका है पहले से, वो उसमें ये नहीं हटेगा, इसलिए आप लोग उसमें music चेंज कर दें, यही आपके पास ऑप्शन है। अगर यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।